उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे समस्त डीएलएड, बीटीसी, टेट, सीटेट पास अभ्यर्थियों के लिए गुड न्यूज़ आ चुकी है, क्योंकि आज 27 नौ 2023 को स्वयं सीएम योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर पदों की ऑफिशियल घोषणा की गई है और भर्ती को तुरंत पूरा करने को लेकर है कि जल्द से जल्द विज्ञापन निकालकर पूरा करने के सख्त निर्देश भी दिए गए हैं। बड़ी अपडेट पर बात करेंगे और इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को अभी से लाइक और चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि super tet 2023 से संबंधित हर एक लेटेस्ट अपडेट आप लगातार पा सकें। सीएम योगी ने क्या कहा है वो जानने से पहले आप इस चीज़ को कंफर्म कर लीजिए कि इक्यावन हज़ार एक सौ बारह, देखिए बेसिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक के इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं और इन पर भर्ती की जाएगी, क्योंकि देखिए प्रमुख विभागों में ये बड़ी संख्या में जो पद खाली हैं इन्हीं को भरे जाने का निर्देश सीएम योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से दिया गया है, जिसमें से बेसिक शिक्षा विभाग का इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों की भर्ती भी दर्शाई गई है। और इस भर्ती की मांग पिछले पाँच सालों से अभ्यर्थी कर भी रहे थे, इसलिए इस भर्ती का जिक्र यहाँ पर है। और आप देखिए क्या कहा गया है, यहाँ पर साफ किया गया है कि नियुक्तियों में देरी पर योगी सख्त, कहा सभी विभागों में जल्द भरे जाएं खाली पद। सभी विभागों में बेसिक शिक्षा विभाग भी है और उसमें पदों की संख्या भी दर्शाई गई है, ये ठीक है। दूसरी सबसे बड़ी बात कि 30 तक यानी कि 30 सितंबर तक पदोन्नति की प्रक्रिया पूरी करने की भी बात कही गई है। तो ये प्रक्रिया संबंधित है बेसिक शिक्षा से और ये इसलिए कही गई है ताकि यह प्रक्रिया पूरी होने के बाद आपको नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन दिया जा सके। समझ रहे हैं आप? तो एक अच्छी अपडेट है, बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। और ये गुड न्यूज़ इसलिए आपको मिलने जा रही है क्योंकि 2024 में लोकसभा चुनाव है, तो इसलिए आप इसमें इतनी अच्छी तैयारी करें, इसमें अपनी एक सीट बुक करें, क्योंकि अब इसके बाद फिर से आपको 5-6 साल एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतज़ार करना पड़ेगा। चुनाव को देखते हुए बड़ी भर्ती है और इस भर्ती में आपको अपना अगर सीट बुक करना है तो आपको तैयारियां भी तेज करनी होंगी, क्योंकि भर्ती आने जा रही है, ये कंफर्म हो चुका है। ठीक है, तो अपडेट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। आगे अन्य अपडेट्स जो भी आएंगे उनको जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।